Hello friends, I hope that you all must be doing good. Friends, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Pakistan के द्वारा चाइना से लिए हुए एयरक्राफ्ट्स को रिटायर किया जा रहा है। ये वीडियो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और अगर आप चैनल में नए हैं तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Friends, हाल ही में पाकिस्तानी एयरफोर्स को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है, जिसमें बताया गया है कि Pakistan की वायुसेना एक हैरान करने वाला कदम उठाते हुए इस साल अपने Z D K zero three Karakoram Eagle airborne early warning and control aircraft को रिटायर करने वाली है। और Pakistan की वायुसेना अब एरियल सर्वेलेंस के लिए केवल स्वीडन की कंपनी साब के बनाए 2000 एरियल अवाक्स एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल करेगी। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें बड़ी बात क्या है, दुनिया का लगभग हर देश एक समय के बाद अपनी मिलिट्री में से एयरक्राफ्ट को रिटायर करता है और फिर उनकी जगह बेड़े में नए एयरक्राफ्ट को शामिल किया जाता है। फ्रेंड्स, दरअसल Pakistan के द्वारा जिन अवाक एयरक्राफ्ट को रिटायर किया जा रहा है, उन्हें अभी 10 साल पहले ही भारत के अवाक विमानों से निपटने के लिए चीन से करोड़ों की कीमत पर लिए गए थे और ये काराकोरम Z D K zero three चार के नंबर में एक्वायर किए गए थे, जो अब बेकार निकल गए हैं। यही वजह है कि अब चीन की इन विमानों की क्षमता को लेकर सवाल उठ रहे हैं। इसके अलावा एक्सपर्ट्स के मुताबिक Pakistan का Z D K zero three Karakoram चीन के विमान सांगसीफाई 8 पर आधारित है। साथ ही Pakistan के द्वारा जब चीन से इन विमानों को लिया गया था, तब पाकिस्तानी एयरफोर्स और चाइना दोनों के ही द्वारा इनकी जमकर तारीफ की गई थी और चीन और Pakistan दोनों के ही द्वारा दावा किया गया था कि इससे वह अपनी निगरानी को लंबी दूरी तक बढ़ा पाएंगे। खैर, Pakistan ने भारत और अफगानिस्तान दोनों के मोर्चों पर ही निगरानी के लिए इन विमानों को खरीदा था, जो अब बेकार निकल गए हैं। वहीं अगर बात की जाए इन एयरक्राफ्ट के सर्विस लाइफ की, तो इन विमानों को चीन ने साल 2011 से 2015 के बीच Pakistan को डिलीवर किया था और इस हिसाब से इन विमानों की सर्विस लाइफ 10 साल से भी कम रही है। इसके अलावा बताया जा रहा है कि इन चाइनीज मेड एयरक्राफ्ट में कई सारी टेक्निकल प्रॉब्लम सामने आ रही थी और इसी वजह से इन एयरक्राफ्ट्स को Pakistan के एयर डिफेंस सिस्टम में भी शामिल नहीं किया गया था। साथ ही अचानक से इन विमानों को रिटायर करने के फैसले से चीन के विमानों की कैपेबिलिटी और रिलायबिलिटी को लेकर एक बार फिर से सवाल उठ रहे हैं। फ्रेंड्स, वैसे इन Z D K zero three Karakoram aircraft को लेकर रहस्यमय बातें भी की जा रही हैं और वह ये है कि इन विमानों को लगभग 5 महीने पहले ही चीन भेजा गया था और Pakistan की तरफ से कहा गया था कि इन्हें मिड लाइफ अपग्रेड करने के लिए भेजा गया है। वहीं जब ये विमान चीन से वापस लौटकर आए तो इनमें ना तो मेन रडार था और ना ही कोई अन्य सेंसर लगा हुआ था। इसके बाद इन चाइनीज एयरक्राफ्ट को लेकर कई सारे सवाल उठने लगे थे और अब ना चाहते हुए भी Pakistan को इन विमानों को रिटायर करना पड़ रहा है। साथ ही इन विमानों को अपेक्षाकृत कम समय में रिटायर करने के फैसले ने कई तरह के अटकलों को भी जन्म दिया है, जिसमें चाइनीज मिलिट्री इक्विपमेंट को पुअर कहा जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तानी वायुसेना के भीतर बहुत उच्च स्तर के भ्रष्टाचार के कारण हुआ है। इसके अलावा अन्य लोगों द्वारा Pakistan की सेना में चीनी प्रभाव के बारे में चिंता जाहिर की है, जो संभावित रूप से बिना किसी परिणाम के घटिया उपकरणों के बिक्री अनुमति देता है। फ्रेंड्स, वहीं अगर Pakistan के बेड़े में मौजूद अवाक्स सिस्टम की बात की जाए तो स्वीडन का अवाक्स विमान पाकिस्तानी वायुसेना में काफ़ी प्रभावी और विश्वसनीय माना जा रहा है। हालांकि इनकी संख्या काफ़ी कम है, जिससे पाकिस्तानी वायुसेना के निगरानी इलाके में काफ़ी ज़्यादा कमी आ सकती है। जैसे कि Pakistan को अफगान सीमा पर भी निगरानी में काफ़ी समस्या आ सकती है, जहां से अभी खतरा ज़्यादा बना हुआ है। इसके अलावा इससे पहले भी चाइना ने Pakistan को कई हथियार और सबमरीन दिए हैं जो बेकार निकल रहे हैं। साथ ही चाइनीज़ टेक्नोलॉजी पर आधारित Pakistan में बनाए हुए जे एफ सेवनटीन को म्यांमार द्वारा कबाड़ बता दिया गया है और यही वजह है कि पाकिस्तानी सेना प्रमुख हथियारों के लिए अब अमेरिका समेत वेस्टर्न कंट्रीज़ की शरण पर पहुंच गया है। तो फ्रेंड्स, ये था पूरा video related to Pakistan retiring the Chinese aircrafts. अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया है तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you so much.